दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ Montage Pro application के बारे में। यह बिल्कुल नया application है और यह वीडियो एडिटिंग application. इस application से आप जिस तरह का वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं, जिस तरह का वीडियो बनाना चाहते हैं, उस तरह का वीडियो बना सकते हैं। वीडियो बनाने के लिए यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल्स देखने के लिए मिल जाएगा जिसकी मदद से आप बहुत ही बेहतरीन वीडियो को बना सकते हैं। और यहाँ पे आप जिस भी अनुपात में अपना वीडियो बनाना चाहते हैं, एक अनुपात एक, तीन अनुपात चार, चार अनुपात तीन, सोलह अनुपात नौ, नौ अनुपात सोलह, उस अनुपात में अपना वीडियो बना सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे जब आप अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करेंगे तो आपके वीडियो में वाटरमार्क बिल्कुल भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। यह जो application, यह application पूरी तरह से फ्री application है, यह पेड application नहीं है, बिल्कुल फ्री application है। तो चलिए दोस्तों बिना समय के बाद डायरेक्ट वीडियो को शुरू करते हैं। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम उमेश कुमार, आप देख रहे हैं Riyansh tech. Riyansh tech में आपका स्वागत है। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। तो इस application का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप इस application को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद आप इस application को जैसा ही ओपन करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह इसका इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे कैमरे वाले पे क्लिक करके आप डायरेक्ट वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यदि आपके पास कोई पहले से रिकॉर्ड किया गया वीडियो है तो उस वीडियो को यहाँ पे गैलरी वाले पे क्लिक करके लेके एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कोई वीडियो को एडिटिंग करके आपको दिखाता हूँ अपनी गैलरी से। तो मैं यहाँ पे गैलरी वाले पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद ये अलाउ करने के लिए बोलेगा तो मैं अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा वेट करता हूँ तो देख सकते हैं मेरा गैलरी यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो मैं किसी वीडियो को यहाँ से एक ले लेता हूँ जिसको मैं एडिटिंग करना चाहता हूँ। तो मैं आपको समझाने के लिए कोई भी एक वीडियो ले लेता हूँ यहाँ से। तो देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो आ गया है। यदि आप वीडियो को प्ले करके देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका वीडियो किस तरह दिख रहा है। मैंने यहाँ पे वीडियो के साउंड को बंद कर दिया है, इसलिए आपको यहाँ पे साउंड नहीं सुना रहा होगा। तो मैं वीडियो को स्टॉप कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे रेशियो का ऑप्शन होगा, ठीक है। मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे रेशियो नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे कैनवस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद ये बोलेगा कि आप किस अनुपात में अपने वीडियो को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ से आप जिस भी अनुपात में अपने वीडियो को बनाना चाहते हैं उस अनुपात को यहाँ से ले लें। अनुपात ले लेने के बाद आपको यहाँ टिक वाले पे क्लिक कर देना है। मैं ओरिजिनल पे ही छोड़ देता हूँ। उसके बाद मैं सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट में आ जाता हूँ और यहाँ पे वीडियो को भी फर्स्ट में कर देता हूँ। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे आपको ट्रिम का मिल जाता है। यदि आप वीडियो के किसी भी हिस्से को ट्रिम करना चाहते हैं तो यहाँ से ट्रिम कर सकते हैं, आगे से भी और पीछे से भी। तो मैं फिलहाल ट्रिम नहीं करता हूँ, मैं कट कर देता हूँ यहाँ से। उसके बाद दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आपको फिल्टर का मिल जाता है। यदि आप अपने वीडियो में फिल्टर लगाना चाहते हैं तो यहाँ से लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत तरह तरह का फिल्टर देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप जिस भी तरह का फिल्टर अपने वीडियो में अप्लाई करना चाहते हैं उस तरह का फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं।
तो मैं फिलहाल यहाँ से नन ही कर देता हूँ। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो में इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे इफेक्ट वाले में क्लिक करके, यहाँ पे एड इफेक्ट में क्लिक करके जिस भी तरह का इफेक्ट लगाना चाहते हैं यहाँ से लगा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत तरह तरह का इफेक्ट है, तो आपको जो भी इफेक्ट पसंद हो, जिस तरह का इफेक्ट पसंद हो उस तरह का इफेक्ट अपने वीडियो में लगा सकते हैं। नीचे देख सकते हैं और भी बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, तो एक में इतना है, देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा है नीचे, तो उतना सारा इफेक्ट यहाँ पे आप अपने वीडियो में लगा सकते हैं। बहुत तरह तरह का इफेक्ट है, गजब गजब का इफेक्ट है, मैंने यहाँ पे देखा है। तो आप जिस भी तरह का इफेक्ट यहाँ पे लगाना चाहते हैं अपने वीडियो पे लगा सकते हैं। देख सकते हैं ये वाला भी काफ़ी शानदार लग रहा था, देख सकते हैं बहुत तरह तरह का इफेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो आप जिस भी तरह का इफेक्ट अपने वीडियो में लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो में कुछ लिखना चाहते हैं, जिस तरह मैंने यहाँ पे लिखा है, तो यहाँ पे टेक्स्ट में क्लिक करके आप लिख सकते हैं। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह ये सब लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑडियो में क्लिक करके लगा सकते हैं। यहाँ पे आप लाइव रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं अपनी वॉइस को। उसके बाद यदि आप चाहते हैं कि मैं वीडियो के ऊपर एक और वीडियो यहाँ पे चलाऊँ तो यहाँ पे पीआईपी में क्लिक करके आपको यहाँ पे पीआईपी में क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप जिस भी वीडियो को लेना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, वो वीडियो यहाँ से लेना पड़ेगा गैलरी से। देख सकते हैं मेरा गैलरी ओपन हो गया है, तो मैं यहाँ से किसी एक वीडियो को और ले लेता हूँ आपको समझाने के लिए। देख सकते हैं वीडियो यहाँ पे आ गया है, तो आप वीडियो को जहाँ भी रखना चाहते हैं, जिस भी हिस्से में दिखाना चाहते हैं वहाँ पे रख दें। आप वीडियो को बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, रोटेट भी कर सकते हैं, तो आपको जो भी करना हो कर लें, ठीक है। उसके बाद टिक वाले पे आप क्लिक कर दें, तो मैं फिलहाल यहाँ इसे डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो में स्टिकर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके लगा सकते हैं। वीडियो को स्पीड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप वीडियो को स्पीड भी कर सकते हैं। आगे करेंगे तो ज़्यादा स्पीड होगा, पीछे करेंगे तो स्लो होगा, रिवर्स में कर देंगे तो वीडियो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यदि आप वीडियो को दो पार्ट में कट करना चाहते हैं तो स्प्लिट में क्लिक करके कट कर सकते हैं। और यदि ब्यूटी वगैरह ये सब लगाना चाहते हैं अपने वीडियो में तो यहाँ से लगा सकते हैं। ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट ये सब वगैरह यहाँ पे दिया हुआ, तो ये सब आप खुद ही कर लेंगे, बहुत ईजी है। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो में फ्रीज वाला स्टाइल लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप लगा सकते हैं। यहाँ पे बहुत तरह तरह का स्टाइल है, देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्टाइल है। तो आप जिस भी तरह का इफेक्ट वाला स्टाइल यहाँ पे फ्रीज लगाना चाहते हैं, फ्रीज फ्रेम, उस तरह का यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यदि आप अपने वीडियो को रोटेट वगैरह ये सब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यदि आप अपने वीडियो में वाटर मार्क, अपना खुद का वाटर मार्क लगाना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे क्लिक करके लगा सकते हैं। और यदि वीडियो के किसी हिस्से को ब्लर करना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्लर का भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आप जिस भी तरह का ब्लर का इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने वीडियो में, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत तरह तरह का ब्लर है, तो उस तरह का ब्लर का यूज कर सकते हैं आप। तो आपको जो भी इफेक्ट डालना हो अपने वीडियो में, जिस तरह का एडिटिंग करना हो अपने वीडियो में एडिटिंग कर लें। उसके बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट वाले पे क्लिक कर दें, ठीक है। उसके बाद ये साइन अप करने के लिए बोलेगा, तो आप अपने जीमेल आईडी से यहाँ से साइन अप कर दें। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, किसी एक जीमेल आईडी से इसे साइन अप कर देता हूँ। तो आप जैसे ही साइन अप कर देंगे, देख सकते हैं एक्सपोर्टिंग चालू हो गया। तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, तो मैं थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर देता हूँ।
तो वीडियो एक्सपोर्ट हो गया है तो मैं अपनी गैलरी से वीडियो को प्ले करके आपको देता हूँ। देख सकते हैं यही वाला वीडियो था, मैंने वीडियो के साउंड को बंद कर दिया इसलिए आपको साउंड नहीं सुना रहा। यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में कहीं भी वाटर मार्क नहीं है। तो इसी तरह आप है सो इस application की मदद से अपना video editing कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। यदि आपका कोई सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।